सब्सक्राइब करें AK India YouTube channel को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हर एक अपडेट मिलते रहे। और हमारे दूसरे चैनल टेक सर्जी को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हर एक टेक्नोलॉजी संबंधित खबरें मिलती रहें।
स्वागत है दोस्तों आप सभी का AK India में। ये है सेट बावन Bihar police sub inspector and constable exam 2019 के लिए। अगर आप दोस्तों इस पीडीएफ को विद सॉल्यूशन और एक्सप्लेनेशन डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram ग्रुप में जुड़ सकते हो। साथ ही दोस्तों यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लीजिए। सुबह सात बजे और रात नौ बजे आप लोगों को दो वीडियो प्रोवाइड करवाई जाती है। और दोस्तों अब तो आप AK India को अनअकैडमी पे लाइव पढ़ भी सकते हो। आपको 25 तारीख से यहाँ कोर्स लॉन्च होने वाली है, तो आप लोग इसे इनरोल भी कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों पहला प्रश्न है, किस ग्रह को सांध्य तारा के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है मंगल, बुध, शुक्र और बृहस्पति। दोस्तों इसका सही जवाब की अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी इसका सही जवाब बताना। दोस्तों इसका सही जवाब होगा शुक्र। जो शुक्र ग्रह है दोस्तों उसे सांध्य का तारा या भोर का भी तारा कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें सर शुक्र ग्रह के बारे में तो शुक्र ग्रह पृथ्वी से सर्वाधिक नजदीक एक ग्रह है और वो सूर्य और चंद्रमा के बाद जो हमारा सन है और मून के बाद सबसे चमकीला है। इसी के कारण दोस्तों इसे सांझ का तारा कहा जाता है क्योंकि ये शाम को पश्चिम दिशा में दिखता है, और भोर का तारा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये भोर में सुबह में पूरब दिशा की ओर दिखता है। ठीक है दोस्तों, तो कारण भी यहाँ पर अब मैंने आपको बताया है कि क्यों इसे सांझ का या भोर का तारा कहा जाता है। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वह ग्रह कौन सा है जो रात के आकाश में लाल दिखाई देता है? अब देखो दोस्तों यहाँ पर वह ग्रह कौन सा है जो रात में लाल दिखाई देता है, यहाँ ये पूछा जा रहा है। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मंगल ग्रह। मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है। ठीक है, अब ये क्यों कहा जाता है दोस्तों? क्योंकि इसकी जो सतह है वो लाल है, जिसके वजह से इसे लाल ग्रह के नाम से इसे कहते हैं। अब देखो दोस्तों इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन और दूं। इसके उपग्रह से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं और ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो फोबोस या डिमोस है वो किस ग्रह का उपग्रह है। इस तरह से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो फोबोस और डिमोस जो उपग्रह है दोस्तों आपके मंगल ग्रह का उपग्रह है। और दोस्तों अगर घूर्णन गति की बात करें तो मंगल ग्रह की जो घूर्णन गति है दोस्तों वो पृथ्वी के जैसा ही है। ठीक है, एक दूसरे का समान ही एक दोनों। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, वह ग्रह कौन सा है जिसका पृष्ठीय ताप सर्वोच्च है? अब देखो दोस्तों यहाँ पर पृष्ठीय ताप यानी कि सरफेस टेम्परेचर की बात किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन है बृहस्पति, पृथ्वी, प्लूटो और शुक्र। दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह का जो पृष्ठीय ताप है यानी कि सरफेस टेम्परेचर है वो अधिक होता है।
आप में से काफ़ी सारे लोग मरकरी के बारे में भी सोच रहे होंगे कि मरकरी तो सूर्य के सबसे पास है तो इसका टेम्परेचर हाई होना चाहिए। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। अगर हम बात किए दोस्तों यहाँ पर मरकरी का, तो मरकरी का जो दोस्तों सरफेस टेम्परेचर होता है, मैं आप लोगों को यहाँ बता देता हूँ, आप लोग इसे नोट डाउन भी कर लेना, चार सौ उनचास डिग्री सेल्सियस होता है मैक्सिमम। इसकी सरफेस टेम्परेचर इत, इतना से ज़्यादा नहीं जाता है। अगर दोस्तों हम वेनस की बात करें, जो शुक्र ग्रह है उसकी बात करें, तो इसकी जो सरफेस टेम्परेचर है दोस्तों वो है आप सभी का लगभग चार सौ पैंसठ, कितना दोस्तों, चार सौ पैंसठ डिग्री सेल्सियस इसका मैक्सिमम दोस्तों इसका सरफेस टेम्परेचर है। इसके वजह से दोस्तों आप लोगों को यहाँ डाटा भी समझ में आ गया होगा कि जो बुध है उसका सरफेस टेम्परेचर चार सौ उनचास होता है और जो शुक्र होता है जिसका सरफेस टेम्परेचर चार सौ पैंसठ डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों हम अपने अर्थ का कि हमारे अर्थ का सरफेस टेम्परेचर कितना है। तो दोस्तों हमारे अर्थ का सरफेस टेम्परेचर मैक्सिमम अंठावन डिग्री सेल्सियस है। तो दोस्तों ये वो भी कभी-कभी होता है, ठीक है। तो अंठावन डिग्री सेल्सियस हमारा अर्थ का ये सरफेस टेम्परेचर है। अगर दोस्तों वहीं हम मून का बात करें, हम अपने उपग्रह चंद्रमा की बात करें, तो यहाँ की जो सरफेस टेम्परेचर है दोस्तों एक सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। तो यहाँ दोस्तों नॉर्मली इंसान नहीं जा सकता क्योंकि इसके टेम्परेचर ही इतना मैक्सिमम है। वहीं दोस्तों हम मार्स की बात करें, क्योंकि मार्स मिशन अभी यहाँ पर चल रहा है, तो मार्स के बारे में भी आपके सरफेस टेम्परेचर पूछा जा सकता है कि मार्स का सरफेस टेम्परेचर क्या है बताओ। तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा 20 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो आपको अर्थ का, आपको मून का, आपको मार्स का, आपको शुक्र यानी कि वेनस का, आपको मरकरी का, ये जो भी पांच नाम मैंने बताया इनका सरफेस टेम्परेचर आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि सूर्य ताप का पृथ्वी पर असमान वितरण मुख्यतः किसके कारण होता है। अब देखो दोस्तों जो पृथ्वी पर सूर्य का ताप आता है, असमान वितरण जो है, कहीं ज़्यादा कहीं कम, कहीं गर्मी कहीं ठंडा पड़ता है, वो किसके कारण होता है यहाँ पर यह बताना है। अब देखो दोस्तों ऑप्शन में यहाँ दिया जा रहा है कि पृथ्वी के गोलाकार आकृति के कारण, भूमि एवं जल के वितरण के कारण, हवाओं की दिशा के कारण या दाब पट्टियों के कारण। दोस्तों अगर इसका सही जवाब की बात करें तो सूर्य ताप का पृथ्वी पर असमान वितरण पृथ्वी के गोलाकार आकृति के कारण होता है, ठीक है दोस्तों। अब ये तो एक कारण हो गया। दूसरा कारण है दोस्तों कि जो अर्थ हमारा झुका हुआ है ना, साढ़े तेईस डिग्री पे जो झुकाव है उसका, उसके कारण भी होता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो अर्थ जो है अपने घूर्णन गति करता है, अपने अक्ष पे जो घूर्णन गति करता है, उसको भी दोस्तों यहाँ पर हम कारण बता सकते हैं, जिसके कारण दोस्तों सूर्य ताप जो है वो असमान वितरण होता है पृथ्वी पे, ठीक है। और सूर्य ताप किसे कहा जाता है? सूर्य का जो तापमान सूर्य के प्रकाश के द्वारा जो पृथ्वी पर पहुंचता है दोस्तों, उसे क्या कहा जाता है? सूर्य ताप कहा जाता है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
दोस्तों अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बात सही है। अब देखो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में यहाँ पूछा गया है, तो ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक कहता है कि ये देशांतर रेखा 180 डिग्री के अनुरूप होता है। दूसरा ऑप्शन कहता है दोस्तों ये सीधी रेखा है। तीसरा कहता है कि ये बड़ा वृत्त चाप है, या चौथा कहता है यह भूमि परिणाम में टेढ़े मेढ़े रेखा है। अब देखो दोस्तों अगर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में आप लोगों को पता होगा तो कुछ इसकी शेप इस तरीके का होता है, ठीक है, कुछ इस तरीके का इसका शेप होता है, ठीक है, कुछ इस तरीके का इसका शेप है, ठीक है, लगभग इतना ही ऐसा ही इसका शेप होता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें सीधी रेखा है तो ये गलत हो जाएगा, एक वृत्त चाप है तो ये भी गलत हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ दो ऑप्शन आता है, ये देशांतर रेखा 180 डिग्री के अनुरूप होता है या भूमि परिणाम से टेढ़े मेढ़े रेखा होती है। अब देखो दोस्तों ये ऑप्शन नंबर डी इसका गलती हो जाएगा और ये 180 डिग्री देशांतर के अनुरूप होता है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि जब हम ग्लोब की बात करते हैं तो हमारी अक्षांश इस तरह का हो, होता है दोस्तों, इस तरीके से आसान जाता है और जो ऊपर से नीचे की ओर आता है उसे क्या कहते हैं, देशांतर कहते हैं। तो दोस्तों जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है वो देशांतर के अनुरूप ही है, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से है। तो इसे दोस्तों हम ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर कह सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और इसे क्या कहा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भी इस लाइन को कहा जाता है, ठीक है। I hope आपको पूरी जानकारी इसमें मिल गई होगी। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अगर दोस्तों आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके सवाल जरूर पूछिएगा, ठीक है। ऑप्शन है, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन है, पृथ्वी के किस अक्षांश रेखा पर सबसे लंबे दिन को सूर्य का प्रकाश 24 घंटे उपलब्ध होता है? अब देखो दोस्तों पृथ्वी की अक्षांश रेखा पर सबसे लंबे दिनों का सूर्य का प्रकाश 24 घंटे उपलब्ध होते हैं। दोस्तों इसका सही जवाब होगा साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसमें साढ़े तेईस डिग्री होगा, लेकिन थोड़ा यहाँ गड़बड़ हो गया ऑप्शन डी, ठीक है। तो साढ़े तेईस डिग्री जो होगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। और साढ़े तेईस डिग्री पर दोस्तों सबसे लंबे दिन जो होता है दोस्तों सूर्य का प्रकाश चौबीसों घंटा तक यहाँ पर पहुंचते रहता है, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करें दोस्तों ये उत्तरी गोलार्ध में होता है कब, तो 21 जून को, इस डेट को भी आपको याद रखना है सबसे लंबा दिन का, ठीक है, 21 जून को, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि भूपृष्ठ पर जल, वायु और मृदा के साथ जैव द्रव के मंडल को कहते हैं। तो दोस्तों इसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं वायुमंडल, ठीक है दोस्तों, वायुमंडल इसे जो है कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो इसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है दोस्तों? जब सूर्य से पृथ्वी की दूरी अधिकतम होती है तो दोस्तों इसे अपसौर कहा जाता है।
अगर दोस्तों सूर्य से पृथ्वी की दूरी निकटतम होगी तो उसे क्या कहा जाता है? तो उपसौर कहा जाता है, ठीक है। निकटतम के लिए उपसौर और अधिकतम के लिए अपसौर कहा जाता है। अब देखो दोस्तों, आपको इसकी दूरी और डेट याद रखनी होगी कि अपसौर कब होता है और उपसौर कब होता है। दोस्तों अगर हम उपसौर की बात करें तो उपसौर जो होता है दोस्तों 3 जनवरी को होता है, ठीक है। अगर अपसौर की बात करें दोस्तों तो अपसौर कब होता है? 4 जुलाई को होता है, ठीक है। ये डेट आपको याद रखना है, कब होता है? 4 जुलाई को होता है, ठीक है। अपसौर 4 जुलाई, उपसौर तीन, तीन जनवरी। अब देखो दोस्तों अपसौर में जो दूरी होती है, जो मैक्सिमम दूरी होती है वो होता है दोस्तों 15.2 करोड़ किलोमीटर, ठीक है, 15.2 करोड़ किलोमीटर। अगर उपसौर में बात करें सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी, तो दोस्तों ये दूरी होता है 14.70 करोड़ किलोमीटर, ठीक है। तो इस डाटा को आप लोगों को याद रखना है, इसकी किलोमीटर कितने बीच की दूरी है, कब होता है और किसे अपसौर कहा जाता है और किसे उपसौर कहा जाता है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों के एग्जाम के लिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि समताप रेखाएं निम्नलिखित में से किसके समान रेखाएं होती है। अब देखो दोस्तों समताप रेखाएं की बात हो रही है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, ताप के समान होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न है कि सूर्य के वर्णमंडल में गैसों के तूफान दिखाई देते हैं कब? तो दोस्तों चक्रवात के दौरान, प्रति चक्रवात के दौरान, चंद्र ग्रहण के दौरान या सूर्य ग्रहण के दौरान। दोस्तों अगर इसका सही जवाब की बात करें कि सूर्य में जो वर्णमंडल में गैसों का तूफान दिखाई देते हैं वो सूर्य ग्रहण के दौरान दिखाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आप लोगों के लिए कि निम्नलिखित में से सबसे ठंडा कौन सा ग्रह है? यहाँ सबसे ठंडा ग्रह की बात किया जा रहा है दोस्तों। तो अगर ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पर चले दोस्तों तो चार ऑप्शन आपको दिया गया है जिसमें प्लूटो जो है सबसे ठंडा ग्रह है। लेकिन दोस्तों जब हम प्लूटो की बात करते हैं तो प्लूटो हमारे सौरमंडल का ग्रह है नहीं, तो ठंडा ग्रह कौन सा होगा? यहाँ ऑप्शन के अनुसार प्लूटो सही होगा, लेकिन अगर प्लूटो ना दिया हो तब कौन सा होगा? ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर अब आप लोगों को बताना है। तब दोस्तों हम बात करें आपकी वरुण जो होता है दोस्तों, जिसे कि नेपच्यून कहा जाता है, वरुण जो ग्रह है वो सबसे ठंडा ग्रह होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये भी आपको याद रखना है। अगर प्लूटो है ऑप्शन में तो प्लूटो सही हो जाएगा, लेकिन प्लूटो को हमारे सौरमंडल में नहीं स्थान दिया गया है। वरुण हमारा अभी जो वर्तमान में नेपच्यून है वो सबसे ठंडा ग्रह होगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है यहाँ पर कि पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमण करने वाले ग्रह का नाम है, कौन है पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमण करने वाला ग्रह? तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन है बुध, यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो। दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा? अगर दोस्तों हम बात करें कि पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमण करने वाला ग्रह कौन सा है, तो वह है दोस्तों आपका यूरेनस यानी कि अरुण, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा।
आप सभी को दोस्तों बता दें, यूरेनस जो है दोस्तों आकार में सबसे तीसरा बड़ा, बड़ा ग्रह है। क्या है दोस्तों? थर्ड सबसे बड़ा ग्रह आपका यूरेनस है, ठीक है। यह सूर्योदय पश्चिम की ओर होती है, जैसे कि अर्थ पे क्या होता है, सूर्योदय पूरब की ओर होता है, लेकिन यूरेनस पे सूर्योदय जो होता है वो पश्चिम की ओर होता है और सूर्यास्त जो होता है वो पूरब की ओर होता है। क्यों होता है दोस्तों? ये इतना झुका हुआ है कि इसे लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। सूर्य की ओर ये इतना झुका हुआ है कि इसे लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है यूरेनस को, ठीक है दोस्तों। अब देखो दोस्तों, एक चीज मैं आपको इसके बारे में बता दूं, इसके कुल 27 उपग्रह हैं। यूरेनस को कितने उपग्रह हैं? तो 27 उपग्रह हैं। आपको यूरेनस से संबंधित उपग्रह से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं कि यूरेनस के मुख्य, अ, जो उपग्रह हैं वो कौन-कौन से हैं, ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, एरियल जो सर्फ होता है एरियल, उससे आप सर्फ का जब भी एरियल का नाम आए तो आप यूरेनस यानी कि अरुण के उपग्रह का नाम याद कर लीजिएगा। एक होता है एरियल, दूसरा होता है दोस्तों मिरांडा। एरियल और मिरांडा यानी कि मिरिंडा, ठीक है, दोनों जो प्रोडक्ट है, एक तो कपड़े धोने में काम आते हैं और दूसरे पीने में काम आते हैं। तो ये दोनों जो है दोस्तों यूरेनस का क्या है, उपग्रह है। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना होगा और काफी इंपॉर्टेंट है। अगर दोस्तों हम बात करें पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमण करने वाले ग्रह, तो सिर्फ यूरेनस ही नहीं है, इसके साथ एक और ग्रह है जिसे भोर का या सांझ का तारा कहा जाता है, वो है शुक्र ग्रह, ठीक है। ये भी क्या करता है, पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करता है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि उस आकाशगंगा का नाम, अ, क्या है जिसमें पृथ्वी एक ग्रह है। अब देखो दोस्तों काफी इजी सवाल है, इसका सही जवाब होगा दूध मेखला, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और दूध मेखला क्या है दोस्तों, लगभग 70 से 75% दोस्तों ये क्या है, स्पाइरल है, कुछ इस तरीके से इसका आकार है, स्पाइरल आकार है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है कि सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त ऊष्मा को क्या कहते हैं। अब देखो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट सवाल होगा आप लोगों के लिए कि सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त ऊष्मा को क्या कहते हैं। तो दोस्तों इसे क्या कहते हैं, सूर्य ताप कहते हैं। आपको मैंने पहले क्वेश्चन में इसके बारे में डिस्कशन कराया था। तो इसे क्या कहते हैं, सूर्य ताप कहते हैं। सूर्य से पृथ्वी तक प्रकाश आने में कितना टाइम लगता है, कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो 8 मिनट 20 सेकेंड का समय लगभग दोस्तों लग जाता है, ठीक है। 8 मिनट 20 सेकेंड का समय लग जाता है। और इसे आप 500 सेकेंड भी याद रखना, कभी-कभी आपके ऑप्शन में सेकेंड में दे दिया जाता है तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे दोस्तों आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बौना ग्रह है? ऑप्शन एक है Neptune, B Titan, C Eris या डी हाइड्रा। इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? यहाँ बौना ग्रह पूछा जा रहा है तो बौना ग्रह आप सभी का नेपच्यून होगा, ठीक है। नेपच्यून क्या है, बौना ग्रह है। आधिकारिक रूप से दोस्तों 5 ही बौने ग्रह आते हैं, नेपच्यून, प्लूटो, सेरस, एरिस और माके। ये जो है 5 बौने ग्रह होते हैं। दोस्तों टाइटन की बात करें तो टाइटन क्या है, तो ये दोस्तों शनि का उपग्रह है।
हाइड्रा की बात करें दोस्तों तो हाइड्रा क्या है? प्लूटो का उपग्रह है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये था सेट बावन Bihar police constable और सब इंस्पेक्टर एग्जाम 2019 के लिए Important question answer. दोस्तों अगर आप इस पीडीएफ को विद आंसर विद सॉल्यूशन अगर डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे Telegram ग्रुप में जुड़ जाओ, वहां पर आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाता है। दोस्तों यूट्यूब पे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि सुबह सात बजे जो आपको वीडियो आती है वो और रात नौ बजे की जो वीडियो आती है उसे आप मिस ना कर सके। KHABRI पे AK india और रेलवे एग्जाम को फॉलो कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों अनअकैडमी पे भी आप लोगों को अब लाइव क्लासेस चलने वाली है पच्चीस तारीख से, तो आप लोग हमारे साथ अनअकैडमी पे भी जुड़ सकते हो। मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से अगले वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.